नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपका भाई का चैनल स्टंप विद PARASAR में एक और बढ़िया वीडियो के साथ। तो देखिए, इंडिया वर्सेस श्रीलंका की जो खेल है वो बहुत बढ़िया तरीके से चल रही है और उसके साथ जो तीन odi में सिर्फ दो जो odi है पहला, उन दोनों ने ही इंडिया अपने कब्जा कायम कर ली है और क्या बढ़िया तरीके से अपने जीत को दर्ज की है। अब देखना पड़ेगा कि थर्ड odi जीत के इंडिया क्या व्हाइट वॉश कर पाएगी श्रीलंका को। तो चलिए इसके ऊपर ही आज बात करेंगे, थर्ड odi की फुल preview देंगे और कहाँ पे खेल हो रही है, पिच रिपोर्ट, वेदर, इनके ऊपर पूरा खुलासा करेंगे। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। तो हम अगर देखें जो खेल होगी ग्रीनफील्ड स्टेडियम तिरुवनंतपुरम में, जो केरला में सिचुएटेड है और बहुत बढ़िया स्टेडियम है, लेकिन वहाँ पे उतना ज़्यादा इंटरनेशनल मैच अभी भी खेला नहीं गया। सिर्फ एक ही इंटरनेशनल मैच खेला गया था जहाँ पे इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज़ की खेल हुई थी और 104 रन से बना पाए थे वेस्ट इंडीज़ और इंडिया 105 रन बना के वो मैच जीत ली थी। लेकिन उसके बाद उतना ज़्यादा मैच हुआ नहीं। तो पिच थोड़ा सा न्यू है और यहाँ पे जो बात कहा जा रही है कि थोड़ा स्पिनिंग फ्रेंडली पिच होगी, यहाँ पे पिच में थोड़ा स्पिनर्स को ज़्यादा मदद मिलेगी अकॉर्डिंग टू फास्ट बॉलर्स। और जो बात किया जा रहा है कि जो फास्ट अगर कोई बैटिंग ले तो उनका थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। और कभी-कभार ये भी बताया जा रहा है अगर हाई स्कोरिंग पिच हो, जो अब चल रहा है कि हाई स्कोरिंग पिच किया जा सकता है, तो जो पहले बल्लेबाजी करेगा उनका थोड़ा सा हेल्प हो सकती है, क्योंकि चेस करने के टाइम जो स्पिनिंग फ्रेंडली विकेट में स्पिनर्स को ज़्यादा अकर मिलेगी और फास्ट बॉलर को थोड़ा सा मूवमेंट या जो सीमिंग जो हेल्प होता है नेचुरल कंडीशन में वो थोड़ा कम देखने को मिलेगा। तो अब तक जो पिच की बात है वो यही है। और हम अगर बात करें जो प्लेइंग इलेवन क्या होनी चाहिए, हम अगर देखें तो प्लेइंग इलेवन में मुझे जो लगता है इंडिया को अगर स्पिनिंग फ्रेंडली विकेट हो ज़रूर, तो ये जो वहाँ पे है, जो सिलेक्टर्स या जो प्लेयर्स वहाँ पे खेल रहे हैं और कोच जो खेल रहे हैं पिच देख के ज़रूर से समझेंगे, तो उनको एक एक्स्ट्रा स्पिनर ज़रूर से खिलाना चाहिए, जो मुझे लगता है। अगर जो टीम है ये भी सही है, अगर हम अगर देखें तो अच्छा ग्रीन पिच होगी, अगर पिच में ज़्यादा ग्रास नहीं हो तो आप ज़रूर से जो टीम स्टेबिलिटी है, दो स्पिनर और तीन फास्ट बॉलर, उस जो टैक्टिक्स है उनके ऊपर भी चल सकते हैं। और हमारे हाथ में तो हार्दिक पांड्या एक फास्ट बॉलर एज है ही, तो उतना कुछ टेंशन लेने की बात नहीं। और एक जो चीज़ मुझे लगता है कि इस लास्ट मुकाबले में क्या सूर्य कुमार यादव या ईशान किशन, इन दोनों में से किसी को एक मौका मिलेगा या नहीं, ये भी एक देखने का बात है। और के एल राहुल पिछले मैच में इतना बढ़िया तरीके से खेला कि उनको और कोई हटा नहीं सकता। बहुत सारे लोग, क्योंकि मैं भी एक टाइम बोला था कि ईशान किशन को उनके जगह रिप्लेस किया जा सकता है या नहीं, क्योंकि ईशान किशन एक अच्छा विकेट कीपर है और बहुत ज़्यादा रन बनाए हैं और एक मांग और उनका जो प्लेस है वो डिपेंड्स ऑन हिम और हिज परफॉर्मेंस, क्योंकि बहुत अच्छा तरीके से जो मैच था उनमें से परफॉर्म किया था, 200 रन बनाए थे, तो डिजर्व करते हैं एक प्लेस, तो वो उनको नहीं दिया गया। इसके ऊपर भी एक बात चल रहा था। लेकिन के एल राहुल जो मिडिल पोजीशन में आके इतना अच्छा तरीके से मिडिल ऑर्डर को सम, समझ के खेला, बहुत सारा टाइम दी, जो स्कोर था कम था और थ्री या फोर की रिक्वायरमेंट थी पर ओवर में, तो थोड़ा सा टाइम और क्रीज में समय बिताने की बात था, विकेट ना गिरा के, तो ये बात बहुत अच्छा तरीके से राहुल ने समझी। 64 नॉट आउट बनाया था, तो इसीलिए मुझे लगता है कि के राहुल ज़रूर से इस मैच में तो खेलेंगे। अब देखना पड़ेगा कि सूर्य कुमार यादव और ईशान किशन का क्या होता है, क्योंकि आप अगर odi की वर्ल्ड कप की अगर बात करें तो जो टीम है थोड़ा सा तो चेंज होगा, और वहाँ पे कि सूर्य कुमार यादव या ईशान किशन को एक मौका मिलेगा या नहीं, ये भी एक देखने का ज़रूर से बात है। श्रेयस अय्यर को तो आप हटा नहीं सकते, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दी है, लेकिन जो पहला मैच था थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था ज़रूर, लेकिन परफॉर्मेंस कम से कम अच्छा ही दी है श्रेयस अय्यर। और हम अगर बॉलिंग की बात करें तो कुलदीप यादव ठीक है, मुझे लगता है कुलदीप यादव को ही खिला, बहुत अच्छा टर्न उनको मिल रहा है, लेकिन युजवेंद्र चहल को भी थोड़ा सा हाथ में रख के खिलाना ज़रूरी है। तो ये जो था, और जो टीम है वो सेम ही मुझे लगता है रहेगा, और अगर चेंज हो सके तो बैट्समैन में ईशान किशन या सूर्य कुमार यादव का मौका मिल सकता है, या कुलदीप यादव की जगह फिर से युजवेंद्र चहल को खिलाया जा सकता है। और एक जो बात श्रीलंका की हम अगर बात करें तो श्रीलंका टीम बहुत अच्छा है, जो टीम बनाया गया है श्रीलंका से बहुत बढ़िया टीम है, लेकिन जो प्रॉब्लम है उनकी थोड़ा सा ज़्यादा इधर उधर करना। मैं तो कहता हूँ पथुम निशंका बहुत अच्छा प्लेयर है, जिनको सेकेंड odi में नहीं मौका मिला, इतना बढ़िया तरीके से खेला, ओपनिंग जो स्लॉट इतना अच्छा तरीके से संभाला, लेकिन उनको नहीं खिलाया गया। तो इसमें थोड़ा सा एक प्रॉब्लम है कि इंजरी है या नहीं, ये थोड़ा एक अलग चीज़ है, लेकिन मुझे जो लगता है पथुम निशंका को ज़रूर से खिलाना चाहिए। और जो टीम में अगर हम देखें तो एक और स्पिनर ज़्यादा खिला सकती है अगर स्पिनिंग विकेट है तो श्रीलंका, और ओवरऑल सेमी टीम रहेगा। श्रीलंका ज़रूर से कोशिश करेगा कि उनका जो खेल है उनमें से कम व्हाइट वॉश ना हो एक मैच जीतने की, और इंडिया ज़रूर से कोशिश करेगा व्हाइट वॉश करने की। लेकिन अगर आप मेरी प्रेडिक्शन या मेरा कुछ फेवरेट की बात करें तो मुझे लगता है इंडिया ये बाजी मार लगे, क्योंकि बहुत अच्छा टीम और बहुत बढ़िया टीम है ये, और आराम से मुझे लगता है कि तीन मैच जीत के श्रीलंका का व्हाइट वॉश ज़रूर से इंडिया कर सकती है, लेकिन श्रीलंका भी एक ज़रूर से फाइट बैक कर सकती है। तो देखिए मैं पूरा preview आपको दे दिया, पिच रिपोर्ट और कहाँ पे खेलोगी वो भी आराम से दे दिया आपको। डेढ़ बजे से खेल शुरू होने को है और मुझे जो लगता है इंडिया जीतेगी। तो आपको क्या लगता है किस टीम इस बार बाजी मारेगी, क्या इंडिया श्रीलंका को व्हाइट व्हाइट वॉश कर पाएगी या नहीं? जरूर से कमेंट में बताना। अपने भाई को थोड़ा सा सपोर्ट करना, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके अपने भाई के साथ ज़रूर से खड़ा होना। Thank you.